नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः आपके अपने ऑनलाइन इंस्टीट्यूट अर्पित आलोक में। मैं गौरव निरंजन उम्मीद करता हूँ कि आप बढ़िया होंगे, मस्त होंगे, साथ ही साथ पढ़ाई लिखाई संबंधित कार्य बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे। सबसे पहले आप सभी को हमारे पूरे संस्थान की ओर से होली के पावन अवसर पर ढेरों शुभकामनाएँ और साथ ही साथ हमारे संस्थान की ओर से आपके लिए ऑफर लाया गया है होली पर, होली उत्सव जिसको नाम दिया गया है रवि सर के द्वारा। 40% का ऑफ है किसी भी कोर्स को यदि आप परचेज करते हैं, यूपीएसआई है, TGT, PGT वगैरह है ना, सुपर टेट है और जूनियर है। तो अगर आप हमारे इस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं TGT PGT में, तो आपको सिंपल सा एक कार्य करना है। और इस सिंपल से कार्य में यह है कि जो आपकी स्क्रीन पर ये नंबर दिखाई दे रहा है, इस नंबर पर आपको एंट्री TGT PGT और अपना सब्जेक्ट, जैसे मान लीजिएगा ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस है तो पॉलिटिकल साइंस, मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स, हिस्ट्री है तो हिस्ट्री और विज्ञान है तो विज्ञान, आप यहाँ पर लिखकर भेज दीजिएगा। एडमिशन से संबंधित प्रक्रिया आपको बता दी जाएगी। जो भी हमारी फीस थी उसका 40% ऑफ कर दिया गया है, ठीक ना। आइएगा बिना किसी देरी के टॉपिक पर आते हैं। मैं जो आपको टॉपिक पढ़ा रहा था पृथ्वी की आंतरिक संरचना, पृथ्वी के अंदर की परतों को हमें समझना था कि पृथ्वी के अंदर की परतें हैं कैसी, पृथ्वी के अंदर की परतें कैसी हैं। तो इसके आधार पर अध्ययन किए गए, पृथ्वी की आंतरिक परतों को समझने के लिए अध्ययन किया गया। एक किया गया अप्राकृतिक स्रोतों के आधार पर अध्ययन, एक प्राकृतिक स्रोतों के आधार पर और एक अन्य है, ठीक ना। तो अप्राकृतिक स्रोतों के आधार पर अध्ययन के लिए हमने पिछला वीडियो बनाया था, यदि नहीं देखें आप तो उसे देख सकते हैं। और अप्राकृतिक स्रोतों में हमने आपको ये बताया था कि अप्राकृतिक स्रोतों के आधार पर हम अध्ययन करते हैं ताप के आधार पर, दाब के आधार पर और घनत्व के आधार पर। टी, पी और डी, टेम्परेचर के आधार पर, दाब के आधार पर और घनत्व के आधार पर। मैंने आपसे यह कहा था कि पृथ्वी के अंदर की परतों में जाएँगे तो घनत्व में वृद्धि होगी। प्रत्येक ऊपर वाली चट्टान अपने नीचे वाली चट्टान पर दाब डाल रही है, यानी अंदर की परतों में जाने पर दाब में भी वृद्धि होगी और पृथ्वी के अंदर की परतों में जाने पर टेम्परेचर में वृद्धि होती है, लेकिन यह सभी स्थानों पर एक समान नहीं होता है। और जैसे जैसे अंदर बढ़ते जाएँगे, कहीं पर अधिक तेजी से तापमान बढ़ेगा तो कुछ किलोमीटर के बाद यह तापमान की जो बढ़ने की दर है वो क्या हो जाएगी, थोड़ी सी कम हो जाएगी, ठीक ना। <coughs> इस पर आधारित हम अध्ययन कर लिए थे और ज्यादा कुछ हमें निष्कर्ष नहीं निकल पाया था। कुछ चीजों में ऐसा बातें आई थी कि पृथ्वी के अंदर ठोस है, जैसे दाब पर आधारित अध्ययन, और अगर पृथ्वी के अंदर ठोस है तो अंदर अधिक घनत्व वाली धातुएँ होनी चाहिए। अब अगर चूंकि अधिक घनत्व वाली धातुएँ होंगी, अधिक घनत्व वाली धातुएँ तभी हो सकती हैं जब वहां पर आयतन ना आयतन हो, और क्योंकि आयतन का और घनत्व से विपरीत संबंध हो, डी बराबर एम अपॉन वी, तो चूंकि पृथ्वी के अंदर स्पेस नहीं है, आयतन नहीं है, और आयतन न होने के कारण ही कहा गया कि यहाँ पर घनत्व अधिक है।
कुछ वैज्ञानिकों का यही, यह भी मानना रहा है कि पृथ्वी के अंदर की परतों में घनत्व इसलिए अधिक है क्योंकि अंदर भारी धातुएँ वाले पदार्थ पाए जा रहे हैं। ऐसी धातुएँ पाई जा रही हैं जिनका घनत्व अधिक है, जैसे लोहा है, टिन है, है ना, आ, आपका निकल है। तो ऐसी धातुएँ पाई जा रही हैं जिनका अधिक मात्रा में घनत्व है या जिनका घनत्व अधिक है। तो ये हमारे हो गए थे पिछले क्लास में। आज हमें प्राकृतिक स्रोतों पर अध्ययन देखना है और प्राकृतिक स्रोतों पर अध्ययन जो है वो दो अध्ययन है इसके अंतर्गत। एक है ज्वालामुखी प्रक्रिया के आधार पर अध्ययन, एक अध्ययन आता है आपका कौन सी प्रक्रिया पर, ज्वालामुखी प्रक्रिया के आधार पर अध्ययन, यानी ज्वालामुखी प्रक्रिया के आधार पर अध्ययन। और एक अध्ययन है भूकंप विज्ञान के आधार पर या भूकंप पर आधारित अध्ययन। तो आज के इस लेक्चर में हमें यही समझना है, ज्वालामुखी पर आधारित अध्ययन और भूकंप पर आधारित अध्ययन। देखिएगा, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं ज्वालामुखी प्रक्रिया पर आधारित अध्ययन, ज्वालामुखी, ज्वालामुखी पर आधारित अध्ययन, ज्वालामुखी। तो ज्वालामुखी एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें अंदर की परतों से गर्म गलित पदार्थ, जो पृथ्वी के अंदर की परतों में गर्म गलित पदार्थ है, वह धरातल पर आता है। आमतौर पर यह सभी बात जानते हैं कि ज्वालामुखी प्रक्रिया में होता क्या है कि अंदर की, पृथ्वी के अंदर की परतों में जो गर्म गलित पदार्थ है वह गर्म गलित पदार्थ सतह पर आते हैं। वह गर्म गलित पदार्थ कहाँ आते हैं? सतह पर आते हैं। तो ज्वालामुखी प्रक्रिया में पृथ्वी के अंदर, पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाले, पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाले गर्म पदार्थ, गर्म गलित पदार्थ और पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाले इस गर्म गलित पदार्थ को एक नाम दे दिया गया और इस गर्म गलित पदार्थ को नाम दे दिया गया मैग्मा। क्या नाम दे दिया गया? तो इस गर्म गलित पदार्थ को एक नाम दे दिया गया और इसको नाम दे दिया गया मैग्मा। तो पृथ्वी के अंदर पाए जाने वाले गर्म गलित पदार्थ अर्थात मैग्मा के धरातल पर आने की प्रक्रिया को, धरातल पर आने की प्रक्रिया को, धरातल पर आने की प्रक्रिया को, प्रक्रिया को ज्वालामुखी कहते हैं। ज्वालामुखी कहते हैं। धरातल पर आने की प्रक्रिया को ज्वालामुखी कहते हैं। क्या कहते हैं? ज्वालामुखी कहते हैं। और जब यह गर्म गलित पदार्थ धरातल पर आ जाता है, जब यह गर्म गलित पदार्थ धरातल पर आ जाता है तो इसी को नाम क्या दिया जाता है? लावा, ठीक ना। इसी को क्या नाम दे दिया जाएगा? तो इसी को नाम दे दिया जाता है लावा, ठीक ना। अच्छे से हमारी बातों को समझिएगा, अच्छे से हमारी बातों को समझिएगा। मान लीजिएगा यहाँ पर मैं बना देता हूं आपके लिए कि मान लीजिएगा ये हमारी पृथ्वी है, मान लीजिएगा कि आपकी पृथ्वी है, यहाँ पर हम और आप हैं, अर्थात यह सरफेस है, यह सरफेस है, सतह है, और ये पृथ्वी का क्या है, तो यह पृथ्वी का सेंटर है। तो अगर पृथ्वी के अंदर गर्म गलित पदार्थ पाए जा रहे हैं, अगर पृथ्वी के अंदर गर्म गलित पदार्थ पाए जा रहे हैं और इन गर्म गलित पदार्थों को क्या नाम दे दिया गया, मैग्मा। तो मैग्मा जहाँ पर पाया जाएगा, एक गर्म गलित पदार्थ है अर्थात मैग्मा द्रव है। ये मैग्मा जहाँ पर पाया जाएगा पृथ्वी के अंदर, जिस स्थान पर मैग्मा पाया जाएगा उसको एक नाम दिया जाता है और नाम दिया जाता है मैग्मा चैम्बर। जहाँ पर मैग्मा अर्थात द्रव पाया जा रहा है उसको एक नाम दिया गया और नाम दिया गया मैग्मा चैम्बर। क्या नाम दे दिया गया, मैग्मा चैम्बर। क्या नाम दिया गया, मैग्मा चैम्बर। अब बताइएगा, दाब पर आधारित अध्ययन जब हमने किया था तो हमने आपको ये बताया था कि पृथ्वी के अंदर की परतों में स्पेस नहीं है, और अगर हम ये कह रहे हैं कि पृथ्वी के अंदर की परतों में स्पेस नहीं है, तो स्पेस अगर नहीं है तो अगर स्पेस नहीं है तो फिर पृथ्वी के अंदर द्रव कैसे आ गया? स्पेस होगा वहीं पर द्रव आ सकता है, स्पेस होगा वहीं पर द्रव आ सकता है। आपके पास एक बॉटल है, उस बॉटल में पानी है, पानी मतलब लिक्विड यानी द्रव, तो उस बॉटल में द्रव इसलिए है क्योंकि वह लिक्विड है, ये मार्कर ये ठोस है। क्या आप इस मार्कर में, इस ठोस मार्कर में क्या पानी भर सकते हैं? नहीं। तो आप ठोस पदार्थ जो होंगे उनमें पानी नहीं भर सकते हैं, या हम कह सकते हैं जहाँ पर आयतन नहीं है वहाँ पर ठोस नहीं हो सकता है। आयतन होगा तभी द्रव होगा, आयतन होगा तभी द्रव होगा। कहने की, कहने सामान्य भाषा में यह कहना चाहता हूँ कि जब पृथ्वी के अंदर की परतों में स्पेस नहीं है तो पृथ्वी के अंदर द्रव कैसे आया? अब आप इस बात से भी नहीं इनकार कर सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर की परतों में सर द्रव नहीं है। आप इस बात से इनकार इसलिए नहीं कर सकते, अगर पृथ्वी के अंदर द्रव नहीं है अर्थात पृथ्वी के अंदर लिक्विड नहीं पाया जा रहा है, तो फिर ज्वालामुखी प्रक्रिया नहीं होनी चाहिए। अर्थात ज्वालामुखी प्रक्रियाएँ हो रही हैं, इसका मतलब तो यही है कि पृथ्वी लावा बाहर निकलेगा। अगर ज्वालामुखी प्रक्रिया हो रही है तो इसका तो मतलब यही है कि लावा बाहर निकलेगा। लावा क्या है? गर्म गलित पदार्थ है, लिक्विड है, और अगर लिक्विड है तो कहीं ना कहीं पृथ्वी के अंदर स्पेस तो होगा, कहीं ना कहीं पृथ्वी के अंदर स्पेस तो होगा। तो वैज्ञानिकों ने कहा कि जब भूगर्भ शास्त्रियों ने जब ये कहा कि जब पृथ्वी के अंदर मैग्मा है, पृथ्वी के अंदर जब द्रव पाया जा रहा है तो कहीं ना कहीं स्पेस होना चाहिए। तो कुछ विद्वानों का यह मत है कि पृथ्वी के अंदर चट्टानों के सिकुड़ने की, संकुचन की प्रक्रियाएँ होती रहती हैं। चट्टानें संकुचित भी होती हैं, चट्टानें प्रसार भी करती हैं। साथ ही साथ पृथ्वी पर संचलन की प्रक्रियाएँ होती रहती है। दो प्रकार के संचलन होते हैं, यानी मूवमेंट होता रहता है पृथ्वी पर। एक होता है अंतर्जात संचलन, एक होता है बहिर्जात संचलन। तो हो सकता है कि पृथ्वी, जो पृथ्वी है हमारी, अंदर की परतों में किसी भी प्रकार का संचलन हुआ हो, जैसे भूकंप आया हो, चट्टानों में संकुचन हुआ हो या चट्टानों में प्रसार हुआ हो, जिस कारण से दरारें पड़ गई होंगी और दरारों में ही कौन भर गया होगा? लावा। अर्थात पृथ्वी के अंदर ये हो सकता है कि अंतर्जात या बहिर्जात संचलन के द्वारा, दोनों के द्वारा हो सकता है, लेकिन अंतर्जात संचलन के द्वारा अधिक मात्रा में दरारें पड़ सकती हैं और बहिर्जात संचलन के द्वारा कम मात्रा में दरारें पड़ सकती हैं। तो यह कहा गया कि पृथ्वी की चट्टानें अंदर की चट्टानों में दरार पड़ गई होगी अंतर्जात बल या बहिर्जात बल के कारण, या उनमें संकुचन हो गया होगा, जिस कारण से अंदर की परतों में क्या हो गया, स्पेस हो गया, और उसी स्पेस में किसका निर्माण हो गया, उसी स्पेस में द्रव का निर्माण हो गया। अब अंदर द्रव आया कैसे? तो मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे पृथ्वी के अंदर की परतों में जाएँगे वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। मैंने आपको यही समझाया है कि जैसे जैसे पृथ्वी के अंदर की परतों में जाएँगे वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। तो पृथ्वी के अंदर की परतों में जाने पर इतना अधिक टेम्परेचर हो जाता है, पृथ्वी के अंदर की परतों में जाने पर इतना टेम्परेचर हो जाता है कि यहाँ पर पाया जाने वाला कोई भी ठोस, यहाँ पर पाया जाने वाला कोई भी ठोस ठोस अवस्था में नहीं रहेगा, बल्कि वह किस अवस्था में परिवर्तित हो जाएगा, वह द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाएगा। और इसी द्रव को क्या नाम दे दिया गया, मैग्मा। तो पृथ्वी के अंदर अगर आपसे पूछा जाए मैग्मा क्यों पाया जा रहा है, अधिक तापमान के कारण। और मैग्मा अगर पाया जा रहा है तो मैग्मा कैसे पाया जा रहा है, तो आप कहेंगे कि संकुचन की प्रक्रिया हुई होगी या भूकंप वगैरह आते हैं पृथ्वी पर, भूकंप आने के कारण अंतर्जात और बहिर्जात बल के कारण हो सकता है कि चट्टानों में दरार पड़ गई हो और चट्टानों में दरार पड़ने के कारण उनमें द्रव भर गया हो, और वही द्रव को जहाँ पर द्रव भर जाएगा उसी को क्या नाम दे दिया गया, मैग्मा चैम्बर। तो देखिएगा, तो ज्वालामुखी प्रक्रिया से भी हमें यह स्पष्ट नहीं हो पा रहा है कि पृथ्वी के अंदर द्रव है या पृथ्वी के अंदर ठोस है। अब कुछ वैज्ञानिक ये कह रहे हैं कि द्रव है क्योंकि ज्वालामुखी प्रक्रियाएँ हो रही हैं, कुछ वैज्ञानिक क्या कह रहे हैं कि पृथ्वी ठोस है, ठोस है तो द्रव वहाँ पर होना नहीं चाहिए। तो इस ज्वालामुखी प्रक्रिया से हमें ज्यादा निष्कर्ष नहीं निकल पाया। एक निष्कर्ष यह निकल सकता है कि दरार पड़ने के कारण यहाँ पर द्रव का विकास हो सकता है, ठीक ना। अगला समझिएगा, तो ये ज्वालामुखी पर आधारित अध्ययन था। सबसे सटीक अध्ययन किया गया भूगर्भ, सॉरी, सबसे सटीक अध्ययन किया गया पृथ्वी की आंतरिक संरचना का, और सबसे सटीक अध्ययन किया गया किसके आधार पर, भूकंप शास्त्र के आधार पर, भूकंप विज्ञान के आधार पर या भूकंप के द्वारा। किसके आधार पर? भूकंप के द्वारा सबसे सटीक और सबसे अच्छा अध्ययन किया गया, सबसे सटीक और सबसे अच्छा अध्ययन किया गया। तो यहाँ पर मैं समझाता हूं आपको भूकंप के आधार पर अध्ययन।
भूकंप के आधार पर, भूकंप के आधार पर आंतरिक परतों का अध्ययन, आंतरिक परतों का अध्ययन, भूकंप के आधार पर आंतरिक परतों का अध्ययन, आंतरिक परतों का अध्ययन, भूकंप के आधार पर आंतरिक परतों का अध्ययन, ठीक ना। चलिए, तो भूकान, भूकंप का अध्ययन हम जिस शास्त्र के अंतर्गत करते हैं उसे भूकंप शास्त्र कहा जाता है। किसके आधार पर करते हैं? भूकंप शास्त्र के आधार पर करते हैं हम। भूकंप के द्वारा होता क्या है? भूपटल यानी पृथ्वी पर, भूपटल पर संचलन, भूपटल पर संचलन की प्रक्रिया को, भूपटल पर संचलन की प्रक्रिया को, भूपटल पर संचलन की प्रक्रिया को भूकंप कहते हैं। क्या कहते हैं? भूकंप कहते हैं। अच्छे से समझिएगा। भूपटल पर जो संचलन होगा उस संचलन की प्रक्रिया को यह भूकंप कहते हैं। सामान्य अर्थों में भूकंप दो शब्दों से मिलकर बना है, भू प्लस कंप। भू का मतलब है पृथ्वी और कंप का मतलब है कांपना। अर्थात पृथ्वी पर जब संचलन होगा तभी पृथ्वी क्या कर सकती है? तभी पृथ्वी कांपती है, तभी पृथ्वी कांपती है। अब अगला समझिएगा इसी में, जो भूकंप है यह तरंग के रूप में उत्पन्न होता है। भूकंप तरंग के रूप में उत्पन्न होता है। भूकंप किसके रूप में उत्पन्न होता है? तो भूकंप जो है वो तरंग के रूप में उत्पन्न होता है। और तरंग के रूप में जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है उस स्थान को हम भूकंप मूल कहते हैं। क्या कहते हैं? भूकंप मूल कहते हैं। तो तरंग के रूप में उत्पन्न होता है और हम कह सकते हैं जहाँ से, और हम कह सकते हैं कि जहाँ से क्या होगा, जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होगी, जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है, जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है, जिस स्थान से भूकंप की उत्पत्ति होती है, या हम ये भी कह सकते हैं तरंग की उत्पत्ति होती है, उसे भूकंप मूल कहते हैं, उसे भूकंप मूल कहते हैं। क्या कहते हैं? जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे क्या नाम दिया जाता है? उसे नाम दिया जाता है भूकंप मूल। क्या नाम दिया जाता है? तो जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है उसको एक नाम दिया गया और उसको नाम दे दिया गया भूकंप मूल, ठीक ना। इस बात को याद रखना है। क्या नाम दे दिया गया? तो उसको नाम दे दिया गया भूकंप मूल। चलिए, ठीक ना, भूकंप मूल उसको नाम दे दिया गया। अब अगला समझिएगा, हमने कहा कि भूकंप जो है वो तरंग के रूप में उत्पन्न होता है, तो भूकंप तरंग के रूप में उत्पन्न होता है, इसलिए भूकंप की जो तरंगें हैं उन्हें नाम दिया जाता है सिस्मिक वेव्स, भूकंपीय तरंग। भूकंप तरंग के रूप में उत्पन्न होता है और भूकंप जब तरंग के रूप में उत्पन्न होगा तो जो भूकंप के जिन तरंगों के द्वारा भूकंप लाया जाएगा उनको एक नाम दे दिया गया भूकंपीय तरंग। क्या नाम दे दिया गया? भूकंपीय तरंग। और ये कहा गया कि भूकंपीय तरंगें जो होती हैं तीन प्रकार की होती हैं। भूकंपीय तरंगें जो हैं वो तीन प्रकार की होती हैं। एक जो सबसे पहले उत्पन्न होती है प्राथमिक तरंग, प्राइमरी तरंग, इनको हम पी से इंडिकेट करते हैं। पी मतलब प्राइमरी, पी का मतलब क्या है? पी का मतलब है प्राइमरी। दूसरी एस तरंग है, सेकेंडरी वेव्स, द्वितीयक तरंग। और तीसरी है एल तरंग, यानी एल तरंग वास्तव में सतही तरंगें होती हैं जो सतह के पास उत्पन्न होती हैं, लेकिन इन तरंगों की खोज H D Love, L O V E, H D Love नामक वैज्ञानिक के द्वारा की गई, इसलिए इनको नाम दे दिया गया एल तरंग। ठीक है ना, तो ये तीन प्रकार की तरंगें होती हैं। पी तरंग जिनकी उत्पत्ति सबसे पहले होती है, हमें अभी उत्पत्ति से मतलब नहीं है, इनकी गति सबसे अधिक होती है, गति सबसे अधिक, सबसे अधिक का मतलब एस और एल की अपेक्षा गति सबसे अधिक, और तीव्रता इनकी सबसे कम होती है, तीव्रता सबसे कम होती है, तीव्रता सबसे कम। साथ ही साथ यह तीनों माध्यम में चल सकती हैं। तीन माध्यम का मतलब है ठोस, द्रव और गैस, तो यह तीनों ही माध्यम में गमन करती हैं। ठोस में भी गमन करती हैं, द्रव में भी गमन करती हैं और गैस। तो हम लिख सकते हैं तीनों माध्यम में गमन करती हैं, तीनों माध्यम में चल सकती हैं, या गमन करती हैं, चल सकती हैं, तीनों माध्यम में यह चल सकती हैं। तो तीनों माध्यम में यह चल सकती हैं। कौन सी तरंग है? पी। एस तरंग यानी द्वितीयक तरंग, और एस तरंग की विशेषता यह है कि गति पी से कम है, पी मतलब पी तरंग, गति पी तरंग से कम, गति क्या है? तो पी तरंग से कम है। तीव्रता पी तरंग से अधिक है, तीव्रता पी तरंग से अधिक है, पी तरंग से अधिक। तीव्रता इनकी क्या है? तो इनकी तीव्रता है पी तरंग से अधिक, और यह केवल ठोस माध्यम में चलती है, यह है केवल ठोस माध्यम में चलती है, ठोस माध्यम में चलती है, यह केवल ठोस माध्यम में, यह केवल ठोस माध्यम में चलती है। केवल केवल कहाँ चलती हैं? तो केवल और केवल यह ठोस माध्यम में चलती हैं।
<coughs> तो एस तरंगें केवल ठोस माध्यम में चलती हैं। एल तरंगें ये सतह के समीप उत्पन्न होती हैं। इनका जो उपयोग है वो हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना को ज्ञात करने में नहीं करते हैं। तो पी और एस, यहाँ पर एक चीज ये नोटिस करनी है आपको, पी तरंगें तीनों माध्यम में चलती हैं और एस तरंगें जो है वो केवल किस माध्यम में चलती हैं, तो एस तरंगें केवल केवल आपकी ठोस माध्यम में चलती है। कहाँ चलती हैं? ठोस माध्यम में चलती हैं, ठीक ना। अगला मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूं और एक क्वेश्चन को मैं चाहता हूं कि मैं इसी वाले पेज पर लिखूं तो ज्यादा बेनिफिट रहेगा। इसी को पेज को हम थोड़ा सा ऊपर की ओर ऐसे कर देते हैं। स्मार्ट बोर्ड है तो इसका फायदा लेंगे हम लोग। चलिए, तो एक फॉर्मूला मैं दे रहा हूं यहां पर, भूकंप, भूकंपीय तरंग यानी यही तीन और मुख्य रूप से दो, भूकंपीय तरंग की गति, भूकंपीय तरंग की गति का सीधा संबंध होता है पदार्थ के घनत्व से, पदार्थ के घनत्व से, यानी कोई भी वस्तु है उसके घनत्व से भूकंपीय तरंगों का कैसा संबंध है, तो उनके घनत्व से भूकंपीय तरंग का सीधा संबंध होता है। भूकंपीय तरंग का कैसा संबंध होता है? सीधा संबंध होता है। कह सकते हैं कि जहां पर भूकंपीय तरंग की अधिकता यह साबित करेगी कि वहां पर अधिक घनत्व वाली धातुएं हैं, और भूकंपीय तरंगों की गति की कमी, यदि भूकंपीय तरंगों की गति में कमी आती है तो इससे यह साबित होगा कि वहां पर घनत्व क्या है, वहां पर घनत्व कम है। दूसरे शब्दों में यदि किसी पदार्थ का घनत्व अधिक है तो वहां पर भूकंपीय तरंगों की तीव्रता अधिक होगी, और यदि किसी पदार्थ का घनत्व कम है तो वहां पर भूकंपीय तरंगों की गति कम होगी। तो भूकंपीय तरंग की गति का सीधा संबंध होता है पदार्थ के घनत्व से। अगर इतना आप समझ गए तो आप दुनिया में चाहे किसी टीचर से पढ़े हो, चाहे बड़े से बड़े धुरंधर से पढ़े हो, बहुत बड़ा धुरंधर हो, मेरी उम्र से भी बहुत बड़ा हो, कोई डिपेंड नहीं पड़ता है। आपको टीचर पढ़ाते क्या है, आपको टीचर जो अन्य टीचर हैं, ठीक ना, मैं सीधी सी बात, कई सारे यूट्यूब पर या वैसे भी बहुत अच्छे अच्छे टीचर भी हैं, लेकिन मैंने कई सारे टीचरों को देखा है कि नोट्स बनवाने के चक्कर में, अपना नोट्स बनाने के चक्कर में वो क्या करते हैं कि बड़ा बड़ा लिखाते हैं। बड़ा बड़ा लिखाने की कोई जरूरत नहीं, आप सीधा सीधा बताइए ना। अब मैंने कहा कि तीन प्रकार की तरंगें हैं और इन तरंगों की जो है पी तरंगें ये केवल ठोस माध्यम में चलती है, गति सबसे अधिक है, और एस तरंगें केवल, सॉरी, ये तीनों माध्यम में चलती हैं, गति सबसे अधिक है। एस तरंगें केवल ठोस माध्यम में चलती हैं और इनकी गति पी से कम है। और मैंने एक इक्वेशन दी, पूरा का पूरा यहां से समझ में आ जाएगा आपको। अब देखिएगा हुआ क्या, हुआ ये कि मान लीजिएगा कि पृथ्वी है ये, और पृथ्वी के मान लीजिएगा ये तीन परतें हैं या चार परतें हैं, कुछ भी बना लीजिएगा आप, अभी तो हमें मालूम ही नहीं है कितनी परतें हैं, तो मान लीजिएगा परतें हैं, ये पृथ्वी के अंदर की परतें हैं, ये पृथ्वी है। यहाँ से रेड कलर से बना रहे हैं हम, पी तरंग गुजारते हैं, पी तरंग यहाँ से गुजारी गई और पी तरंग गुजारी गई तो हमने देखा तरंग गई और पृथ्वी के केंद्र से टकराई और पृथ्वी के केंद्र से टकराने के बाद वापस आ गई। तरंग पृथ्वी के केंद्र में गई और पृथ्वी के केंद्र से टकराई और पृथ्वी के केंद्र से टकराने के बाद पुनः वापस आ गई। इससे क्या निष्कर्ष निकला? इससे निष्कर्ष यह निकला, अच्छे समझिएगा, इससे निष्कर्ष क्या निकला? इससे निष्कर्ष निकला यह है कि पी तरंग चूँकि तीनों माध्यम में गति कर सकती है, चाहे यह ठोस हो, चाहे द्रव हो, चाहे गैस हो, चाहे ठोस हो, चाहे द्रव हो, ये तो सभी माध्यम में जा सकती है। तो जब सभी माध्यम में जा सकती है तो गति तो रहेगी, लेकिन सभी माध्यम में गमन तो करेगी, लेकिन जब पी तरंग को अंदर की ओर भेजा गया, जब सतह से अंदर की ओर भेजा गया तो पी तरंग की गति में, पी तरंग की गति, पी तरंग की गति में वृद्धि दर्ज की गई, कि पी तरंग की तरंग, पी तरंग की गति में वृद्धि दर्ज की गई, दर्ज की गई, ठीक ना। अब बताइएगा, अगर पी तरंग की गति में वृद्धि दर्ज की जाती है और भूकंपीय तरंग की गति का संबंध सीधा है पदार्थ के घनत्व से, अगर पृथ्वी के, पृथ्वी के अंदर की परतों में पी तरंग की गति में वृद्धि दर्ज की जाती है तो हम कह सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर, <coughs> पृथ्वी के आंतरिक भाग में, पृथ्वी के आंतरिक भाग में अधिक घनत्व वाली धातुएँ होंगी, पृथ्वी के आंतरिक भाग में अधिक घनत्व वाली धातुएँ होंगी, अधिक घनत्व वाली धातुएँ होंगी, अधिक घनत्व वाली धातुएँ होंगी पृथ्वी के अंदर, तभी तो क्या है, तभी तो पृथ्वी के ऊपर की परत में कम घनत्व है और नीचे की परतों में अधिक घनत्व है, इसीलिए तो ऊपर गति कम है और नीचे गति अधिक है। पी तरंग की गति में वृद्धि दर्ज की गई। फिर अब कहा पी, पी तरंग को चूँकि सभी माध्यम में चल सकती है तो कहा गया ये कि एस तरंग गुजारिएगा, एस तरंग पृथ्वी के, के पृथ्वी की सतह से हमने केंद्र की ओर एस तरंग को गुजारा, पृथ्वी की सतह से हमने नीचे की ओर एस तरंग को गुजारा, और जब एस तरंग को गुजारा तो एस तरंगें ऊपर वाली परत में दिखी, अंदर वाली परत में दिखी, फिर एस तरंगें गायब हो गई, यहाँ पर एस तरंगें नहीं दिखाई दी, और फिर से अचानक से एस तरंगें दिखाई दी और फिर से एस तरंगें दिखाई दी। अब यहाँ से यहाँ से यहाँ तक तो एस तरंगें नहीं दिखाई दी। अब आप ये मत कहिए सर आपको कैसे दिखेंगी, ये भूगर्भ शास्त्र अध्ययन किए गए यंत्रों के आधार पर। तो यहाँ तक तो तरंग दिखी, फिर एक बीच वाले भाग में, हम ज़रूर नहीं है हम ए वाला कहें, हम इसको कह सकते हैं, समझाने का तरीका है। तो कुछ दूरी तक तो एस तरंगें दिखाई दी और कुछ उसके बाद एस तरंगें गायब हो गई और फिर से केंद्र के समीप दिखाई दी, फिर से केंद्र के समीप दिखाई दी। और अब केंद्र से जब ये टकराई तो केंद्र से टकराने के बाद बाहर आई और यहाँ पर एक पदार्थ पाया जा रहा है और यहाँ पर आके विलुप्त हो गई, मतलब ये वापस बाहर नहीं आ सकी, मतलब यह वापस बाहर नहीं आ सके। कौन सी तरंग है? एस तरंग है। पृथ्वी के केंद्र से टकराने के बाद पुनः इन्हें सतह पर नहीं देखा गया, पुनः इन्हें सतह पर नहीं देखा गया। इसका निष्कर्ष क्या निकला? हमने आपको यह समझाया है कि पी तरंगें केवल ठोस माध्यम में चलती हैं और भूकंपित तरंग की गति से इनका सीधा संबंध है। तो जब हम कह रहे हैं कि पी तरंगों को यहाँ देखा गया और पी तरंगों को यहाँ देखा गया, जब इन दो स्थानों पर पी तरंगों को देखा गया, एक इस पर एक इस पर, तो इन दो स्थानों पर जहाँ पी तरंगों को देखा गया और पी तरंग सॉरी एस तरंगों को देखा गया और एस तरंगें केवल ठोस माध्यम में चल रही हैं, तो हम कह सकते हैं ए वाले भाग ठोस अवस्था में है। ए वाले भाग कैसे हैं? ए वाले भाग ठोस अवस्था में है। एक जगह पर इनको नहीं देखा गया, तो एक जगह पर इनको नहीं देखा गया मतलब यहाँ पर ठोस नहीं है। अगर यहाँ पर ठोस नहीं है तो या तो यहाँ पर द्रव होगा या फिर यहाँ पर क्या होगी, या यहाँ पर फिर क्या होगी, या यहाँ पर गैस होगी। भाई हमने ये तो कहा है कि एस तरंगें केवल केवल ठोस माध्यम में चल सकती हैं। अगर यहाँ पर एस तरंग को नहीं देखा गया, यहाँ पर एस तरंगें नहीं पाई गई, तो इसका मतलब तो यही निकलता है कि यहाँ पर ठोस नहीं हो सकता है, बकाया आपका या तो द्रव हो सकता है या फिर क्या हो सकता है, या फिर आपकी गैस हो सकती है, कुल मिलाकर ठोस नहीं हो सकता। फिर से देखा गया और जब फिर से देखा गया तो यहाँ पर भी निश्चित रूप से क्या पाया जाएगा, यहाँ पर भी निश्चित रूप से गैस होगी या द्रव होगा। अब गैस वहीं पर हो सकती है, गैस के लिए सर्वाधिक आयतन चाहिए, जैसे इस क्लासरूम में और जहाँ पर आप बैठ के पढ़ रहे हैं इसमें बहुत ज्यादा स्पेस है, इसलिए यहाँ पर गैस है, इसलिए यहाँ पर गैस है। अगर ये ठोस हो जाएगा, अगर हम इसको बंद कर दें तो इसमें गैस नहीं पाई जाएँगी, अर्थात इसको हम ठोस बना दें, इसको ठोस बना दें तो गैस नहीं पाई जाएँगी। तो पृथ्वी के अंदर गैसें होना तो संभव नहीं है। अगर पृथ्वी के अंदर गैसें होंगी तो पृथ्वी खोखली हो जाएगी, और जब पृथ्वी खोखली होगी तो दाब पर आधारित अध्ययन के आधार पर प्रत्येक ऊपर वाली पिंड नीचे वाली पिंड पर दबाव डालेगी तो नीचे धसाव की प्रक्रिया हो जाएगी, यानी भूमि स्खलन हो जाएगी, भूमि नीचे धस जाएगी। तो द्रव तो नहीं, गैस तो नहीं हो सकती। अब होगा क्या? गैस, द्रव। तो अब द्रव कैसे होगा? अभी तो ये कहा जा रहा था कि पृथ्वी के अंदर स्पेस नहीं है। अब जब पृथ्वी के अंदर स्पेस नहीं है तो द्रव कैसे होगा? तो यह कहा गया कि पृथ्वी के अंदर ठोस है, और कुछ दूरी पर इसमें द्रव भी पाया जा रहा है, लेकिन अत्यधिक दबाव के कारण, अत्यधिक दबाव के कारण जो यहाँ पर द्रव है वो ना तो ज्यादा अच्छा द्रवित अवस्था में है, यानी हम कह सकते हैं वो ज्यादा द्रव नहीं है, मतलब पतला नहीं है, बहुत गाढ़ा सा पदार्थ है जिसको हम द्रव नाम दे रहे हैं, लिक्विड नाम दे रहे हैं। या दूसरी भाषा में ऐसा भी कह सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर ठोस है और अंदर की परतों में ना ठोस है ना द्रव है, बल्कि ठोस और द्रव का मिला जुला भाग है, जहां पर एस तरंगें क्या हो जा रही हैं, विलुप्त हो जा रही हैं। जहां पर एस तरंगें क्या हो जा रही हैं, विलुप्त हो जा रही हैं। तो पृथ्वी के अंदर कहीं ना कहीं एक ऐसी परत है, पृथ्वी के अंदर कहीं ना कहीं एक ऐसी परत है जहां पर ना तो ठोस है ना द्रव है, बल्कि ठोस और द्रव का मिश्रण पाया जा रहा है और वहीं पर ये तरंगें क्या हो जा रही हैं, विलुप्त हो जा रही हैं। तो यहां पर हमें इतनी जानकारी मिली भूकंपीय आधार पर कि पृथ्वी के ऊपर के भागों में ठोस है, नीचे एक बार एक परत ऐसी भी मिलेगी जहां पर न ठोस है और न द्रव है, बल्कि ठोस और द्रव का सम्मिलित भाग है। ठोस और द्रव का सम्मिलित भाग वहां पर इसलिए है क्योंकि वहां पर क्या है, दबाव की प्रक्रिया देखे कोई भी पदार्थ द्रवित अवस्था में वहां पर नहीं रह सकता अधिक दबाव कारण। और फिर से पृथ्वी के अंदर क्या है, ठोस है। मतलब अगर हम संरचना बनाएं तो संरचना हमारी कुछ इस प्रकार बनेगी कि मान लीजिएगा ये पृथ्वी है और पृथ्वी में यहाँ पर दो परतें ऐसी हैं जहां पर ठोस पाया जा रहा है, ठोस यहाँ पर भी है और ठोस यहाँ पर भी है, और एक परत इसमें ऐसी भी पाई जा रही है, एक परत इसमें ऐसी भी पाई जा रही है जिसमें नीचे वाली में तो ठोस है लेकिन ऊपर वाली परत में ना तो ठोस है ना द्रव है, बल्कि ठोस और द्रव का सम्मिलित रूप है। तो हम लिख सकते हैं कि यहाँ पर द्रव है, लेकिन ये द्रव याद रखिएगा ठोस और द्रव का सम्मिलित रूप है, ना ज्यादा पतला है और ना ज्यादा गाढ़ा है, दोनों है, दोनों है, मतलब ठोस और द्रव दोनों की सामान्य विशेषता यहाँ पर है। अब उसके बाद इतना हमें पता चल गया पृथ्वी के अंदर की परतों में तीन स्थानों पर ठोस है और एक स्थानों पर द्रव है। अगर ठोस ही ठोस होता है तो एस तरंग जाती, टकरा के वापस आ जाती। एस तरंग के कहीं ऊपर से जब एस तरंग आई तो एक जगह पर विलुप्त हो गई। अगर यहाँ पर एस तरंग ना दिखती तो हम एक कह सकते थे ये पूरा का पूरा द्रव है, यह पूरा का पूरा द्रव है। अब एस तरंग ने किया क्या, यहाँ पर आई, यहाँ पर यहाँ विलुप्त हो गई, फिर से यहाँ दिखाई दी। अब जब यहाँ दिखाई दी तो यहाँ पर टकराई, टकराएगी तो ठोस वस्तु से टकराई, और जब ठोस से टकराई तो वापस लौटी, द्रव था, द्रव में जाके समाप्त हो गई। तो अगर यहाँ पर ठोस ही होता तो यहाँ से टकराने के बाद फिर से ऊपर आ जाती। बात समझिएगा हमारी। तो यह कहा गया कि पृथ्वी के अंदर चार परतें हैं, जिनमें से तीन जो है आपकी वो ठोस है और एक परत जो है वो द्रव है। अब उसके बाद एक वैज्ञानिक आया जिसका नाम था स्विस महोदय।
और सोएस महोदय ने रासायनिक संरचना के आधार पर, सोएस महोदय ने रासायनिक संरचना के आधार पर पृथ्वी का अध्ययन किया। रासायनिक संरचना के आधार पर उन्होंने पृथ्वी का अध्ययन किया। उन्होंने कहा कि जो सबसे ऊपर वाली परत है, जो ठोस है, इसको उन्होंने नाम दिया, इसका नाम है क्रस्ट, भूपर्पटी। एक बीच वाली परत है, इसको नाम दिया उन्होंने प्रवार यानी मेंटल। और जो नीचे वाली परत है, उन्होंने कहा ये कोई दो परतें नहीं है, जहाँ द्रव और ठोस है, ये एक ही परत है, ये एक ही परत है। और उन्होंने इस पूरी परत को नाम दिया मेंटल, सॉरी, इस पूरी परत को उन्होंने नाम दिया कोर, इस पूरी परत को उन्होंने नाम दिया कोर। कुल मिला के हमारे सामने तस्वीर ऐसी बनाई गई है, <coughs> कुल मिला के हमारे सामने तस्वीर ऐसी बनाई गई है कि पृथ्वी है, ऊपर की तीन परतें हैं, यहां पर ठोस है जिसको हम क्रस्ट कह रहे हैं, यहां पर भी ठोस है जिसको हम मेंटल कह रहे हैं, M E N T L E, और नीचे वाली परत जो है वो कोर है, और इस कोर में दो भाग हैं, इस कोर में दो भाग हैं। ऊपर वाले भाग में क्या है, ऊपर वाले भाग में लिक्विड है, ऊपर वाले भाग में लिक्विड है यानी द्रव है, और नीचे वाले भाग में क्या है, और नीचे वाले भाग में यहाँ पर फिर से ठोस है, नीचे वाले भाग में इसमें फिर से ठोस है, ठीक ना। अब जो ऊपर वाली परत है, अभी कहानी यहीं समाप्त नहीं होगी, एक लेक्चर इसमें और लग जाएगा। अभी जो ऊपर वाली परत है इसको नाम दे दिया गया सियाल, क्योंकि इसमें सिलिका और एल्युमिनियम की अधिकता पाई जा रही है, तो सियाल इसको नाम दे दिया गया। यानी क्रस्ट भूपर्पटी जिसको हम कहते हैं, उसमें सिलिका और एल्युमिनियम के रासायनिक संरचना के आधार पर, मतलब यहाँ पर कोई ना कोई तत्व पाए जा रहे होंगे, रासायनिक तत्व। तो कहा गया है सुएस महोदय के अनुसार कि पृथ्वी की जो सबसे ऊपरी परत है उसमें सिलिका और एल्युमिनियम है। मध्यवर्ती परत जो है इसमें सिलिका और मैग्नीशियम पाया जाता है, चूंकि मैग्नीशियम का एम जी होता है, लेकिन सेंटेंस बनाने के लिए यहाँ पर एस I am A लिखा, सीमा। और जो सबसे निचली परत है यहाँ पर निकल और आयरन पाए जाते हैं, इसलिए इसे नीफे कहते हैं, सियाल, सीमा और नीफे। अब नीफे जो है वो अंदर की परतों में पाया जाएगा यहाँ पर। अब बताइएगा, सोएस महोदय ने कहा कि पृथ्वी के जो अंदर का भाग जो ठोस है वहां पर निकल और आयरन जैसे भारी तत्व पाए जाते हैं। आयरन और निकल जैसे भारी तत्व पाए जाते हैं और इनका घनत्व अधिक होता है। यही कारण है कि पृथ्वी के अंदर के भागों का घनत्व अधिक होगा, यही कारण है कि पृथ्वी के अंदर की परतों का घनत्व अधिक होगा। अब अगर पृथ्वी के अंदर निकल और आयरन है तो निकल और आयरन ऐसे तत्व होते हैं जो चुंबकीय तत्व होते हैं, चुंबक को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, चुंबकीय तत्व हैं। अगर यहाँ पर चुंबकीय तत्व पाए जा रहे हैं तो निश्चित रूप से पृथ्वी को किसके भांति कार्य करना चाहिए, चुंबक की भांति व्यवहार करना चाहिए। और हम जानते भी हैं कि पृथ्वी किसके भांति कार्य करती है, पृथ्वी चुंबक की भांति कार्य करती है। तो अगर क्वेश्चन नहीं बनता है कि पृथ्वी चुंबक की भांति कार्य करती, स्पष्ट कीजिएगा, तो आप कहेंगे चूंकि पृथ्वी के अंदर की परतों में क्या है? लोहा पाया जा रहा है और लोहा एक चुंबकीय तत्व है जो अपनी ओर चीजों को क्या करता है? आकर्षित कर लेता है। तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना के आधार पर पूरा सब कुछ मिलाकर निचोड़ ये आया है। सबसे अच्छा अध्ययन भूकंप शास्त्र का माना जाता है कि ऊपर की दो तीन परतें हैं कुल मिलाकर, दो परतें ऐसी जिनमें ठोस है और नीचे की एक परत है जिसमें ऊपर वाले में ठोस है, द्रव है, सॉरी दो तीन परतें हैं जिनमें ऊपर में ठोस है दो परतों में, और नीचे वाली परत ऐसी है जिसमें ऊपर वाले भाग में, नीचे की परत में ऊपर वाले भाग में द्रव है और निचले वाले भाग में ठोस है, ठीक ना। अब फिर इसी को कई सारे लोगों ने वर्गीकृत किया, मोहन वैज्ञानिक आए, गुटनबर्ग आए, कॉनराड आए। तो इसके बाद पृथ्वी की आंतरिक संरचना का एक छोटा सा वीडियो आपको और दूंगा, हो सकता है डायरेक्ट आपकी क्लास में ही मैं उसको पढ़ाऊं, ठीक ना। तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। साथ ही साथ मैं एक बार फिर से इंफॉर्मेशन कर रहा हूं, हमारे यहाँ TGT/PGT का बैच चल रहा है, 31 मार्च तक आपको ऑफर दिया जा रहा है, होली ऑफर, आपको लगभग लगभग 40% की छूट दी जा रही है। इस नंबर पर आप एंट्री करके अपने सब्जेक्ट को लिखिएगा, ज्योग्राफी है तो ज्योग्राफी, मैथ है तो मैथ, बायो है तो बायो, इतिहास है तो इतिहास, लिख के हमें इस नंबर पर सेंड कीजिएगा, हमारी टीम आप संपर्क करेगी। एडमिशन प्रक्रिया चालू है। <coughs> बैच की विशेषता है लगभग 40 से 45 या 1 घंटे क्लास मिलेगी, hand written notes, PDF notes, live doubt session, live test, marathon revision और टेस्ट सीरीज, इतना कुछ आपको दिया जाएगा। अगर आप हमारे किसी अन्य बैच में, अ, अ, ये हमारे सब्जेक्ट हैं, इतने विषय में आपको प्रवेश मिल सकता है, ठीक ना। और अगर कोई आपकी इंक्वायरीज है, कोई क्वेरी है तो आप इन नंबरों पर कर सकते हैं, ठीक ना। चलेगा, फिर से एक बार आप सभी को टार्गेट with Alok online institute की ओर से होली की ढेरों शुभकामनाएं। रंगों का त्योहार आपके जीवन में कई सारे रंग लाए, कई सारी खुशियां लाए। धन्यवाद।